अगर वाकई आपने अपने इंग्लिश को इम्प्रूव किया है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है? यानी अगर आपको कहना हो कि मेरे पास दो सौ रुपये हैं तो इसका सही ट्रांसलेशन क्या होगा? क्या ये होगा I have two hundred rupees या I have two hundred rupees? यानी आप हंड्रेड बोलेंगे या हंड्रेड्स। यहाँ पांच हजार लोग हैं तो इसका सही ट्रांसलेशन क्या होगा? क्या आप ये कहेंगे there are five thousand men, या फिर आप ये कहेंगे there are five thousand men, यानी आप बोलेंगे थाउजेंड या थाउजेंड्स। यहाँ मैं आपको देता हूँ पांच सेकेंड्स और आप कमेंट बॉक्स में अपना आंसर टाइप करें। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपने सही आंसर दिया या गलत। यहाँ आपका टाइम शुरू होता है। आइए यहाँ मैं आपको बता दूं कि क्या सही है और क्या गलत है। पहले आप इन दोनों सेंटेंसेस पर गौर करें। यहाँ पांच हजार लोग हैं और दूसरा यहाँ हजारों लोग हैं। यहाँ पहले सेंटेंस में हजार के पहले आया कोई नंबर जो था पांच। तो अगर आपके सेंटेंस ऐसे हो जहां हजार या सौ के पहले कोई नंबर आए, यानी पांच सौ, छह सौ या पांच हजार, छह हजार, सात हजार, तो यहाँ पर आप हजार के लिए बोलेंगे थाउजेंड और सौ के लिए आप बोलेंगे हंड्रेड, यानी आप एस का इस्तेमाल ना करें। तो जैसा कि यहाँ पर लिखा है यहाँ पांच हजार लोग हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there are five thousand men here, यानी यहाँ पांच हजार लोग हैं। लेकिन मान लीजिए अगर आपको कहना हो यहाँ हजारों लोग हैं, आप देख सकते हैं कि इस सेंटेंस में कोई नंबर नहीं आया, कोई संख्या नहीं बताया गया, तो यहाँ पर हजारों के लिए आप बोलेंगे थाउजेंड्स और सैकड़ा के लिए आप बोलेंगे हंड्रेड्स। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ हजारों लोग हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there are thousands of men, यानी यहाँ हजारों लोग हैं। यहाँ पर एक बात और आपको याद रखना पड़ेगा कि जब आपके सेंटेंस में कोई नंबर ना हो, यानी कोई संख्या ना हो, तो आप थाउजेंड्स या हंड्रेड के बाद बोलेंगे ऑफ, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। आइए दो सेंटेंस और देखते हैं ताकि अगर आप कंफ्यूज हो तो आपकी कंफ्यूजन खत्म हो सके। मेरे पास दो सौ रुपये हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have two hundred rupees, यानी मेरे पास दो सौ रुपये हैं। यहाँ सौ के लिए मैंने बोला हंड्रेड क्योंकि मेरे सेंटेंस में नंबर आया हुआ है जो है दो। लेकिन अगर आपको कहना हो मेरे पास सैकड़ों लोग हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have hundreds of men, यानी मेरे पास सैकड़ों लोग हैं। यहाँ मेरे सेंटेंस में मैंने कोई नंबर नहीं बोला, यानी मैंने संख्या जाहिर नहीं किया, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा हंड्रेड्स, और आप देख सकते हैं मैंने हंड्रेड्स के बाद बोला ऑफ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको यह कंसेप्ट समझ में आ गया कि हजार के लिए आप थाउजेंड और थाउजेंड्स दोनों लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपके सेंटेंस में कोई नंबर आया हुआ है यानी कोई गिनती है तो आप लिखेंगे थाउजेंड, और अगर आपके सेंटेंस में कोई नंबर नहीं है, कोई गिनती नहीं है, तो आप हजार के लिखेंगे थाउजेंड्स ऑफ। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन्स के साथ, तब तक के लिए बाय।